हे विनर्स, आज कितना भी जरूरी काम हो फिर भी इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि हो सकता है ये वीडियो आपकी health को बढ़ा दे या किसी डिजीज को खत्म कर दे, या हो सकता है ये आपके लाखों रुपए बचवा दे या आपकी जिंदगी के 10-20 healthy साल बढ़ा दे और healthy वाले। तो आज जिस book की summary मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं उस book का नाम है anatomy of illness by Norman Cousins. और इस book की summary के बाद न्यूरोसाइको इम्यूनोलॉजी से कम से कम 10 बुक से मैं आपके साथ कुछ अमेजिंग health सीक्रेट शेयर करने वाला हूं। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और लास्ट में आपके साथ एक I F B L therapy share करूंगा जो आपकी लाइफ को ट्रिमेंडसली आज से ही बदल दे। तो जैसे कि इस book का नाम है anatomy of an illness. Anatomy का मतलब होता है the scientific study of human या एनिमल बॉडी। उसकी इलनेस के बारे में कंप्लीट स्टडी जिस शख्स ने हमें बताई है उनका नाम है norman cousins, जिन्होंने ये book लिखी है और लिखा है as perceived by the patient, क्योंकि ये खुद एक पेशेंट थे, इनको एक बहुत ही खतरनाक बुरी बीमारी थी और उस बीमारी में जो इन्हें पेन होता था norman cousins को, वो कैंसर से भी ज्यादा पेन खतरनाक इनको होता था और इनको 40 गोलियां रोज उस इलनेस में लेनी पड़ती थी, जिसमें से 26 तो पेन किलर्स थी। और डॉक्टर ने इन्हें बोल दिया था कि आपको बेड रिडन रहना पड़ेगा, खतरनाक तरीके से बुरी हालत होगी, मौत होगी, और कई कुछ इनके साथ शेयर किया। जब ये हुआ ना तो norman cousins ने डॉक्टर से पूछा कि यार ये जो बीमारी मुझे हो गई है गंदी वाली, मैंने कभी कोई गलत काम नहीं किया, कोई मैंने कुछ ऐसा खाया नहीं, कोई पीने की हैबिट नहीं थी, तो ये बीमारी मुझे हुई कैसे? तो डॉक्टर ने एक बात बोली कि आज जो ये जितनी भी बुरी डिजीज हो रही हैं इनमें से 99% डिजीज साइकोसोमैटिक है, यानी कि हमारा ब्रेन, माइंड उन डिजीज को क्रिएट कर रहा है। एक्चुअल में थोड़ा ध्यान से समझोगे तो वो माइंड नहीं है, वो हमारे नेगेटिव इमोशंस और नेगेटिव फीलिंग्स हैं। वो जो किसी को लेकर के एंगर पड़ा हुआ है, वो जो अनरिजॉल्व्ड इश्यूज हैं, बचपन के कोई पास्ट मेमोरीज हैं हमारे अंदर जो पड़ी हुई हैं, या जो किसी को लेकर के हेट्रेड आ रहा है, एनवी आ रही है, जेलसी आ रही है, गुस्सा आ रहा है, तो ये सभी के सभी इमोशंस जो हैं ये एक ट्रिगर क्रिएट करते हैं जिसको नॉक्शियस स्टिमुलस बोला गया न्यूरोसाइंस में। ये नॉक्शियस स्टिमुलस जो है हमारे हर एक सेल को हमारी उस फीलिंग के बारे में बताता है कि I am not well चाचू, कुछ गड़बड़ है बंदे के साथ अंदर ही अंदर। तो ये जो नॉक्शियस स्टिमुलस है ये किसी भी डिजीज को ट्रिगर कर देता है, क्रिएट कर देता है। तो ये साइकोसोमैटिक है। तो norman cousins ने डॉक्टर से पूछा कि अगर माइंड हमारा ये डिजीज क्रिएट कर सकता है तो ठीक भी तो कर सकता होगा। डॉक्टर ने कहा हाँ ऐसा भी हो सकता है शायद।
क्योंकि तब तक इस पर बहुत ज्यादा रिसर्च हुई नहीं थी। तो norman cousins ने कहा कि मैं इस डिजीज को अपने आप से ही ठीक करूंगा। तो अगर नॉक्शियस स्टिमुलस क्रिएट होता है तो उसका उल्टा क्या होता है? तो डॉक्टर ने बताया उसका उल्टा होता है ग्रेशियस स्टिमुलस, कि ग्रेसफुल स्टेट में अपने माइंड और अपनी बॉडी को लेकर के आना। तो और इसी की जो स्टडी है, जो रिसर्च है, जिसको आज एपिजेनेटिक्स बोला जाता है। एपिजेनेटिक्स ये बोलता है कि हम अपने उन थॉट से, उन फीलिंग से अपने जीन्स तक को भी प्रभावित कर सकते हैं। तो norman cousins को यहां से एक बहुत अमेजिंग बात पता चली कि नो डाउट कि मेडिकल साइंस बहुत बड़ा रोल प्ले करती है हमारी किसी भी डिजीज में, लेकिन उससे भी बड़ा रोल जो चीज प्ले करती है वो प्ले करता है रेजिस्टेंस टू दैट डिजीज, कि हमारा माइंड उस डिजीज को रेजिस्ट करना शुरू कर दे कि मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे एक हेल्दी स्टेट चाहिए माइंड की। और उसके साथ फेथ हीलिंग, जिसको सेल्फ हीलिंग भी बोला गया न्यूरोसाइंस में, कि अगर हमारा एक फेथ डेवलप हो जाए, जिसको डॉक्टर जो डिस्पेंजा प्लेसिबो बोलते हैं, आई एम रियली सॉरी, कहाँ गई ये, डॉक्टर जो डिस्पेंजा प्लेसिबो बोलते हैं। प्लेसिबो बहुत सुना होगा आपने इसके बारे में। तो प्लेसिबो से कई चीजें हम ठीक कर सकते हैं, norman cousins को यह पता चला। तो रेजिस्टेंस टू दैट डिजीज, उसके बाद सेल्फ हीलिंग का प्रोसेस, और एक बहुत बड़ा चीज जो रोल प्ले करती है वो था हमारा मेंटल एटीट्यूड, जो कि norman cousins को पता चला। और मेंटल एटीट्यूड में दो चीजें बहुत अहम उसके कंपोनेंट्स हैं, जिसमें सबसे पहला है विल टू लिव, कि हाँ मैं जीना चाहता हूं, कोई चीज मुझे हरा नहीं सकती, अंदर एक न्यूरो केमिस्ट्री क्रिएट कर देती है चीज। और दूसरा जो सबसे बड़ा घटक या फैक्टर था इस पूरी कहानी का, वो था हैप्पीनेस, लाफ्टर। तो norman cousins ने अपने दोस्त के साथ मिलकर एक ऐसी जगह पर शिफ्ट हुए, विटामिन सी का कुछ उन्होंने अरेंजमेंट किया क्योंकि वो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, और उसके साथ उन्होंने एक अरेंजमेंट किया वीसीआर का। <laughs> वीसीआर हमारे ज़माने में जब छोटे छोटे थे वीसीआर हुआ करते थे, उस वीसीआर में इतनी बड़ी एक कैसेट डलती थी, वीडियो टेप, वीडियो कैसेट उसको बोला जाता है। और लॉरेल एंड हार्डी, जो कि उस जमाने में ब्लैक एंड व्हाइट दौर के बहुत बड़े कॉमेडियन थे, बिना बोले कॉमेडी कर जाते थे, चार्ली चैपलिन, उनकी बहुत सारी वीडियो टेप्स को अरेंज किया और उन्होंने उस जगह पर सिर्फ और सिर्फ हंसना शुरू किया। उन्होंने कहा कि मैं अपने किसी भी एक सेल को ये गैप ही नहीं दूंगा कि वो ये थॉट ले सके कि मैं बीमार हूं। सिर्फ और सिर्फ लाफ्टर, इंटेंस बेली लाफ्टर, पेट से हंसना, ऐसा कि भाई मैं सोच ही ना सकूं कि मुझे कोई डिजीज है। तो वो कैसेट्स वो लगाते हैं, लगातार वो टेप्स चलती रहती, वो हंसते रहते हैं पागलों की तरह, पेट पकड़ के उनके आंसू निकलने लग जाते, इतना भयंकर वो हंसते। और उन्होंने ये नोटिस किया कि वो जो 40-40 गोलियां इतनी बड़ी बड़ी एक दिन में ले रहे थे, वो जो 10 मिनट का लाफ्टर था, इंटेंस लाफ्टर, वो उनको 2 घंटे का एनेस्थेटिक इफेक्ट देता था। यानी हंसने से 2 घंटे तक लगातार वो डीप स्लीप में जाते थे, रिलैक्स होकर के सोते थे और एक भी गोली खाने की उनको जरूरत नहीं पड़ती थी। पेन किलर, ये लाफ्टर की थेरेपी थी, जिसको बोला गया laughter is the best medicine. क्यों बोला गया? साइंटिफिक एविडेंसेस अभी आपको देता हूं इसके पीछे।
तो norman cousins ने वो वीसीआर लगा के, टेप्स लगा के हंसना शुरू किया और कुछ ही समय के अंदर वो डिजीज जिसको बोला गया था कि ये क्योर नहीं हो सकती, कैंसर से भी खतरनाक पेन जिसमें उनको होता था, उस डिजीज को norman cousins ने धीरे धीरे कंप्लीटली क्योर कर लिया। और उन्होंने पाया कि सिर्फ लाफ्टर का और उनके मेंटल एटीट्यूड का उनकी डिसीज पर एक बहुत भयंकर प्रभाव था। Anatomy of illness, जिसमें उन्होंने अपनी इलनेस को कंप्लीटली खत्म किया norman cousins, सिर्फ लाफ्टर से, हंसने से। अब यहां से इस बुक की होती है summary खत्म, लेकिन यहां पर कुछ अमेजिंग चीजें अब आपके साथ शेयर करता हूं जो मैंने बोला कुछ भयंकर बुक से जो you know कोई शेयर नहीं करता है, वो आपके साथ अब मैं शेयर करने वाला हूं। तो सबसे पहले norman cousins को समझने से पहले हम समझेंगे केमिकल लोचा को, कि केमिकल लोचा बेसिकली है क्या। अब जरूरत है आपके ध्यान देने की, अगर आपका पेशेंस लेवल बरकरार है, अभी तक बने रहे हो तो थोड़ा ध्यान देना है अब अटेंशन कॉन्शियसनेस के साथ। केमिकल लोचा, हमारे ब्रेन के अंदर जब भी हमें कोई खतरा महसूस होता है हमारी बॉडी को, तो हमारी बॉडी, हमारा जो एमिगडाला है वो सिग्नल देता है सीधा हमारे एड्रेनल ग्लैंड को। उस एड्रेनल ग्लैंड से एक एड्रेनल रश निकलता है और उसके साथ एक केमिकल निकलता है कॉर्टिसोल, जो कि पेन किलर का काम करता है। जब भी कोई अटैक होता है, कोई चोट लगती है, शेर हमारे ऊपर आया या हमारा कोई बॉडी का पार्ट कट गया, तो वो कॉर्टिसोल और एड्रेनल रश जो है इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं क्योंकि वो फाइट एंड फ्लाइट मोड में हमको ले आते हैं, हमारे शरीर को, कि भैया लड़ना है, बाहर से कुछ खतरनाक चीजें आ रही हैं। लेकिन अगर हमारे माइंड में भी कुछ खतरा परसीव हो या ये जो नेगेटिव थॉट्स, इमोशंस जो हैं ये क्रिएट हो, तो भी हमारा एमिगडाला, क्योंकि वो बॉडी एंड माइंड को एक ही समझता है, सिर्फ और सिर्फ एक चीज है बॉडी और माइंड, तो वो मेंटल जब अटैक होता है कोई ना कोई नेगेटिव इमोशन का, गुस्सा आया, उसको लगता है कुछ घबराने वाली बात है, किसी के प्रति हेट्रेड, जेलसी आई, कोई पास्ट इमोशन को आपको लेकर पेनफुल मेमोरी आई कि यार मेरे साथ तो इतना बुरा हुआ, मेरा पास्ट ऐसा रहा, बचपन में मेरे साथ स्कोल्डिंग की गई, मेरे को ऐसे ऐसे प्रताड़ित किया गया, वो फटाफट से एड्रेनलिन और वो कॉर्टिसोल रिलीज होता है और वो कॉर्टिसोल को शरीर में कोई वुंड, कोई घाव मिलता नहीं, तो वो डायरेक्टली हमारे सेल्स पर अटैक करना शुरू करता है। जैसे एंटीबायोटिक हम लेते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा कि बीमारी में जब हम एंटीबायोटिक लेते हैं तो वो उसके बाद हम हम और ज्यादा वीक हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, हमारा पेट गड़बड़ हो जाता है, गट health खराब हो जाती है। क्यों? क्योंकि एंटीबायोटिक गुड बैक्टीरिया के साथ बैड बैक्टीरिया को भी खत्म करना शुरू कर देता है, उसको डिफरेंस पता नहीं चलता। ठीक इसी तरह वो कॉर्टिसोल और एड्रेनलिन को कुछ नहीं मिलेगा, घाव कुछ चीज नहीं मिलेगी, तो वो उसने तो अपना काम करना है, उसने अटैक करना है उस बाहर से आई हुई बीमारी पर या वो जो चोट हमें लगी थी उस पर। अब वो हमारे शरीर के अंदर ही अटैक करना शुरू करता है और ये कॉर्टिसोल हम दिन में लगातार रिलीज कर रहे हैं। अब हर छोटी बात पर स्ट्रेस है, ऑफिस गए वहां पर स्ट्रेस, बॉस से मिलना है वहां पर स्ट्रेस, टारगेट पूरा नहीं हो रहा सेल्स का वहां पर स्ट्रेस, पैसे नहीं कमाए जा रहे वहां पर स्ट्रेस, हजार तरह के स्ट्रेस हमने क्रिएट कर लिए हैं और उसको इतना बड़ा नेटवर्क बना लिया है कि एक छोटी सी बात पर भी हम कॉर्टिसोल रिलीज करते हैं, एड्रेनल रश रिलीज करते हैं।
जो कि हमें ही खा रहा है अंदर ही अंदर, और वही डेड सेल्स क्रिएट हो रहे हैं, सेल को खा रहा है, और उसी को तो कैंसर बोला गया। तो अगर ये नेगेटिव इमोशंस, नेगेटिव केमिकल इतना भयंकर काम कर सकते हैं, तो एक पॉजिटिव केमिकल इनको सबको ओवरपावर भी तो कर सकता है, जो कि norman cousins ने अपनी हंसी के साथ किया। पांच केमिकल्स, जिसमें सबसे पहला है डोपामिन, दूसरा है ऑक्सीटोसिन, तीसरा है सेरोटोनिन, चौथा है एंडोर्फिन और पांच, पांचवा है एनेंडामाइट। इन पांचों पर खतरनाक बहुत शानदार वीडियो आपके लिए जल्दी लेकर के आऊंगा। लेकिन अगर हम अपनी बॉडी को एक लाफ्टर की स्टेट देते हैं तो हमारी बॉडी से एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं, जो कि पेन किलर का काम करते हैं, जो कि हीलिंग की स्टेट में हमको लेकर के जाते हैं। ऊपर वाले ने सारा निजाम ठीक करने का हमारे अंदर ही दिया है। ऊपर वाले ने बोला कि तुमको सब कुछ खुद ही दूंगा, किसी चीज की जरूरत नहीं है। इसी को सेल्फ हीलिंग बोलता है आज न्यूरो साइंस। कोई ग्रंथों की बात नहीं बता रहा हूं कि अगर उसमें से बताऊंगा तो लगेगा कि यार ये तो रिलीजियस बात हो गई। न्यूरो साइंस जब ये बात बोलता है ना कि आप खुद ही अपने आप को ठीक कर सकते हो, एपिजेनेटिक्स बोलता है ना कि आप अपने जीन्स तक को, डीएनए तक को बदल सकते हो कि आने वाली जनरेशन ऐसी पैदा हो, तो इसका मतलब ये भयंकर साइंस है। तो कहने का मतलब है कि अगर lust, fear, hatred, jealousy, anger, envy, painful emotions, past memories, अगर ये सब भयंकर नेगेटिव नॉक्शियस स्टिमुलस क्रिएट कर सकते हैं, तो एक हैप्पीनेस, एक लाफ्टर, विल टू लिव और अपने ऊपर कंट्रोल हमारा ग्रेशियस स्टिमुलस क्रिएट कर सकता है, ऐसा न्यूरोसाइंस बोलता है। तो दूसरी चीज हमें यहाँ पर समझनी है कि हमें अगर अपनी लाइफ को ब्यूटीफुल बनाना है तो हमें कॉर्टिसोल, वो स्ट्रेस केमिकल, स्ट्रेस न्यूरोट्रांसमीटर नहीं, बल्कि हमें हैप्पीनेस केमिकल जो कि ऑक्सीटोसिन है, जो कि, अ, अ, डोपामिन है, जो कि, अ, एंडोर्फिन्स हैं, एनेंडामाइट है, इनको अपनी बॉडी से रिलीज करना होगा। तो उसके लिए हमें अपनी स्टेट को चेंज करना है। हमारे माइंड की स्टेट क्या है अभी चेक करो। ये वीडियो नहीं है मेरे दोस्त, वीडियो नहीं है, ये आपको एक चेकलिस्ट देगा कि अभी के अभी चेक करो कि आपके माइंड में आज पूरे दिन क्या कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन चली। अगर चली तो उसने समझो कुछ कॉर्टिसोल रिलीज किया है जो हमारे लिए बुरा है। तो हमको अपनी स्टेट को चेंज करना है इमीडिएटली। अपनी स्टेट को चेंज करो, हैप्पीनेस लेके आओ, कुछ वो मेमोरीज को रिकॉल करो जिन्होंने आपको खुशी दी हो। एक स्टडी में यह पाया गया कि अगर 10 मिनट का इंटेंस लाफ्टर हम अपने आप को देते हैं तो वो कई दिन के भयंकर कॉर्टिसोल को भी खा जाता है। 10 मिनट का इंटेंस लाफ्टर। तो आपको अपनी करंट स्टेट को चेंज करना है। और एक छोटी सी चीज आपसे मांगू यार, एक दोस्त की तरह, एक भाई की तरह, एक मेंटर की तरह, या जो मर्जी समझो मुझे, कि आज मुझे आपसे इस वीडियो पर लाइक नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं। लाइक, कमेंट, शेयर, इसमें पूरे में कंजूसी करते हो तो कर देना, कोई बात नहीं, हंसने में कंजूसी मत करना। आज के बाद एक छोटा सा प्रॉमिस मुझे करो कि मैं अपनी एक रिसोर्सफुल स्टेट को क्रिएट करूंगा। मैं दिन में मौके ढूंढूंगा कि किन चीजों के साथ मैं खुश हो सकता हूं, और अगर कुछ नेगेटिव इमोशंस भी मेरे पास है तो उनको भी मैं चेंज करने की कोशिश करूंगा, जो कि अभी आगे जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। अब ये तो हुआ कि आप अपनी करंट स्टेट को चेंज कर सकते हैं किसी भी time, it's in your hand. लोग अक्सर बोलते हैं कि यार मैं बड़ा स्ट्रेस, तुम्हें क्या पता मेरे साथ क्या दिक्कत है होगी, मुझे नहीं पता, बैंड बजी पड़ी है समझ लो, लेकिन उसके बावजूद भी आप ही के हाथ में है उसके ऊपर जो सिचुएशन को आप सोच सोच के परेशान हो रहे हो उसके ऊपर रिस्पॉन्स देना आप ही के हाथ में है। कोई बाहर से नहीं आएगा, दुनिया में कोई हमें नहीं बदल सकता, मेरा वीडियो भी आपको नहीं बदल सकता, मैं सिर्फ आपको बता सकता हूं। चेंज अंदर से आता है, इंस्पिरेशन अंदर से आती है। तो अगर आप में इतनी सी भी विल हुई और आप चाहते हैं खूबसूरत जिंदगी जीना, तो आप अपनी स्टेट को चेंज करेंगे। दूसरा, अब हमने अपनी स्टेट को तो चेंज कर लिया, लेकिन उसके अलावा कुछ बहुत पास्ट के इमोशंस, अनरिजॉल्व्ड इश्यूज, पास्ट की पेनफुल मेमोरीज कि तब मेरे साथ ये हुआ था, अब हुआ था पांच साल, दो साल, दस साल, बीस साल पहले, लेकिन आज भी हम उन पास्ट मेमोरीज को जी रहे हैं। दिन में कभी-कभी मजा लेने के लिए, क्योंकि दिमाग को ना हमारे अपने ऊपर तरस खाने की एक आदत पड़ी होती है कि कोई मेरे पे तरस खाए। इसी वजह से आज जो है नाइन्टी परसेंट रिलेशनशिप्स कामयाब नहीं हो रहे हैं, क्योंकि उनको चाहिए कि कोई मेरे पे तरस खाए, तो वो सोल्यूशन नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि मेरे ऊपर मेरी प्रॉब्लम को सुनते जाओ, और इसी चक्कर में वो प्रॉब्लम्स बताते हैं और दूसरे व्यक्ति से एक्सपेक्ट करते हैं कि मेरी प्रॉब्लम को समझो, सुनो, और दूसरा व्यक्ति सोल्यूशन देने लगता है। इसलिए वो दोनों पर्सन्स में आपस में थोड़े मतभेद क्रिएट हो जाते हैं। एनीवेज, कभी आगे इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन वो जो अनरिजॉल्व्ड इश्यूज हैं, वो जो पास्ट की पेनफुल मेमोरीज हैं, कुछ भी इवेंट हमारे साथ हुए वो पास्ट में थे, आप उनको दोबारा क्यों जी रहे हो? हमें लगता है कि हमने अपनी करंट स्टेट को चेंज कर लिया, हंसूंगा दस मिनट सब ठीक हो जाएगा, लेकिन उसके साथ साथ वो जो इवेंट्स थे उनमें फॉरगिवनेस का भाव लेकर के आओ। जिस किसी को आप हेट्रेड कर रहे हो, एनवी कर रहे हो, या आप खुद पे ही तरस खा रहे हो कि उसने मेरे साथ गलत किया, उस सिचुएशन में पैसा चला गया, फेम चला गया, बिजनेस बंद हो गया, किसी ने धोखा दे दिया, या मेरी लाइफ में कोई छोड़ के चला गया, उसको फॉरगिव करो। हाँ, जितना ऐसे मैंने बोल दिया इतना आसान नहीं है। उसको फॉरगिव करने का मतलब ये नहीं है कि वो जो वहां से जो इंसिडेंट था उसको भूलना है। नहीं, लोग गलती यही कर रहे हैं कि वो इंसिडेंट को भूल रहे हैं। नहीं भूलना, आपको उससे रिलेटेड इमोशन को चेंज करना है। कैसे? आप ये सोचो कि वो अगर मेरे साथ ना हुआ होता, क्योंकि जब भी आप जिंदगी में आगे बढ़ोगे ना, ग्रो करोगे, तो आप देखोगे कि एक्चुअल में वो मेरे लिए एक सिग्नल था यूनिवर्स का भेजा हुआ कि मैं कुछ नया लर्न करूं। जो मैंने लास्ट वीडियो में ये ब्रह्मांड के सिग्नल वाला जो वीडियो था, इसमें मैंने इसको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। आई होप आपने ये जरूर देखा होगा, नहीं देखा तो अब देखना, चैनल पे अवेलेबल है ये वीडियो। तो उन लर्निंग्स को नहीं छोड़ना, वो आपकी लाइफ में कुछ सिखाने के लिए आई थी। आपको उस इमोशन को चेंज करना है, उस स्टेट को चेंज करना है अपने माइंड में। और इसकी मैं बहुत खूबसूरत, बहुत भयंकर पावरफुल एक्सरसाइज आपको करवाने वाला हूं। उसके लिए आप मेरी फ्री वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल निःशुल्क, कंप्लीटली फ्री, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके साथ कनेक्ट कीजिएगा। तो उनके इमोशंस को बदलना है कि यार एक्चुअल में ये जो ये जो इंसिडेंट मेरे साथ हुआ था, और आप में से बहुत सारे लोग ऐसा कमेंट करके भी मुझे बताना कि क्या आज पास्ट के कुछ इवेंट्स को जो उस समय लगता था कि ये तो भट्ठा बैठ गया मेरा, आज लगता है कि नहीं लगता कि यार ये तो जिंदगी में होना जरूरी था क्योंकि यहीं से कुछ लर्निंग मिलनी थी, उस कोयले को दबाया जाना जरूरी था तभी उसने हीरा बनना था।
तो उसके इमोशन को चेंज करो कि यार ये मेरी ज़िंदगी में कुछ सिखाने के लिए आया था और मैं इससे ये सीख कर अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन करूं, आगे बढ़ूं, उस स्टेट को चेंज करना। और लास्ट में जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको एक I F B L therapy दूंगा। अमेजिंग थेरेपी है, न्यूरो साइंस इसको बैक्ड अप करता है। बस फर्क सिर्फ इतना है कि ये नाम मैंने रखा है। <laughs> ये कहीं किताब में नहीं मिलेगा क्योंकि ये मैंने अपने आप से इस थेरेपी को बनाया है, जिसको मैं बोलता हूं intense feelingful belly laughter therapy. दिन में मेरे भाई, मेरे दोस्त पांच मिनट दस मिनट अपने लिए यार, पता नहीं क्या क्या सोशल मीडिया पे स्क्रॉल करते हैं, कहां कहां जाते हैं, किसकी वेट बेकार के कामों में टाइम लगाते हैं। दस मिनट अपने लिए इंटेंस फीलिंग के साथ बेली लाफ्टर करो। पेट से हंसी आपके निकले, ऐसा कि पेट फड़फड़ाए, ऐसा कि आपकी आंखों से आंसू आ जाए। अब उसके लिए चाहे आप कपिल शर्मा का शो देखो, चाहे आपके उसके लिए कोई चार्ली चैपलिन देखो, टॉम एंड जेरी देखो, कोई बच्चों की तरह कोई कॉमेडी देखो, कुछ भी देखो, लेकिन आपको इंटेंस बेली लाफ्टर करना है, वो भी फीलिंगफुल, जिसमें आप फील ले सको उस इंटेंस लाफ्टर की, भयंकर लाफ्टर। हमने ना कंजूसी की इतनी हद मुका रखी है कि हम एक छोटा सा कोई हंसी का इंसिडेंस भी होता है ना, तो हम हमें लगता है अच्छा है, लेकिन हम करते हैं हाँ, अरे यार क्यों कंजूसी कर रहे हो, कोई कोई नहीं आएगा जिंदगी में आपको हेल्प करने, आपकी लाफ्टर आपकी हेल्प कर सकती है। तो हंसो, छोटा सा भी जोक हो ऐसे हंसो जैसे आप पागल हो गए। लोग कहते तुझे हुआ क्या होगा जी, मैं तो दिल खोल के हंसता हूं। अब आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को पार्क में हा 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 करते हुए, ठीक है मैं किसी चीज को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, वो भी काम करता है, लेकिन जब तक ये फीलिंग नहीं होगी तब तक वो ग्रेशियस स्टिमुलस आपके एंडोर्फिन्स को जाकर बताएगा नहीं कि भैया ऑल इज वेल चाचू, ऑल इज वेल, नहीं बताएगा। उसको बताने के लिए फीलिंग चाहिए। और आपके गट को, गट की एक बहुत बड़ी साइंस है, हमारे गट को, हमारे पेट को सेकंड ब्रेन बोला जाता है। कई ट्रिलियंस इसमें प्रोसेसेस चलते रहते हैं, आगे शेयर करूंगा वो भी आपके साथ। तो गट में, बेली में हंसना है, पेट हिले। एक कमिटमेंट मांग रहा हूं मेरे दोस्त, कोई लाइक नहीं, कोई पैसे नहीं, कोई कह नहीं रहा मैं शेयर करो किसी को। बाकी अगर आपको चीज अच्छी लगे कि ये वाकई किसी की लाइफ में इंपैक्ट क्रिएट कर सकती है, कम से कम, कम से कम उस एक इंसान के साथ तो जरूर शेयर करना, चाहे व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, कहीं पर भी वीडियो को शेयर करो। और अगर नहीं करना कोई बात नहीं, हंसने का प्रॉमिस करो। Belly laughter, I F B L therapy आप करोगे। अब ये आप कैसे करोगे? जो भी पास्ट में आपके साथ कोई घटनाएं हुई ना, उसके ऊपर हंसो कि यार मैं कितना बेवकूफ था, देखो मैंने शादी कर ली। <laughs> मतलब, मतलब, मतलब हंसने के लिए कोई भी बहाना ढूंढो, कोई भी चीज क्रिएट करो हंसने के लिए। और स्पेशली वो चीजें जिनके नेगेटिव इमोशंस हमने बैठा रखे हैं, यार मुझे धोखा मिला, हंसो उस इंसान पे कि यार देखो ये कितना बेवकूफ इंसान था, क्या छोटी सी चीज के लिए मुझे धोखा दे के चला गया, लेकिन लर्निंग बहुत बड़ी देखेगा। हंसो।
एक और चीज़ है, वो है प्लेफुलनेस। लास्ट वीडियो में आपको याद हो तो मैंने आपके साथ ये playfulness, specially Ram Verma sir आए थे हमारे वीडियो पर, उन्होंने ये प्लेफुलनेस आपके साथ शेयर किया था। तो बेसिकली उस प्लेफुलनेस को अपनी जिंदगी का एक पार्ट बनाओ, हंसो, बच्चे बन जाओ यार, क्यों भूल गए? बच्चा, बड़ा, जवानी, ये कोई फिजिकल स्टेट नहीं है, ये तो हमारी मेंटल स्टेट है। और अपने अंदर, उस माइंड के अंदर उस बचपन को जिंदा रखो यार, उस प्लेफुलनेस को जिंदा रखो, खेलो, थोड़ी सी मस्ती करो। ऊपर वाले ने हमें होम्योस्टेसिस के साथ पैदा किया था और होम्योस्टेसिस का मतलब है कि आपकी बॉडी के अंदर ये कैपेबिलिटी है कि वो नॉर्मली अपने आप को उस स्टेट में ले जाए जिस स्टेट में आप आए थे। आपकी बॉडी को हील करने का एक मैकेनिज्म, कभी आ, किसी इंसान की हड्डी टूटी हो तो देखना कोई दवाई उस पर काम नहीं करती है, प्लास्टर लगाया जाता है और आपकी बॉडी, आपकी बॉडी का जो टफेस्ट सब्सटेंस है, सबसे तगड़ी चीज हड्डी, उसको भी अंदर बॉडी हील कर देती है और जोड़ देती है अगर बाहर से प्लास्टर लगा दिया जाए तो। तो बॉडी में तो बड़ी पावर है यार, माइंड में तो बड़ी पावर है, हम पहचान नहीं रहे, हम सारा दिन स्ट्रेस में उसको रिलीज कर रहे हैं। मेरे दोस्त, तीसरी बार बोल रहा हूं किसी वीडियो में, आपके चेहरे पर थोड़ी सी हंसी चाहिए, आपके पेट को फड़फड़ाने वाला थोड़ा सा लाफ्टर चाहिए। एक प्रॉमिस, हंसोगे? अगर हंसोगे तो आपके कमेंट से मुझे पता चलना चाहिए कि वाकई ये वीडियो आपकी लाइफ में कुछ अमेजिंग रिजल्ट्स लेकर के आ रहा है। और मेरी फ्री वर्कशॉप को ज्वाइन करना बिल्कुल नहीं भूलना, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप हमारे पेड लॉ ऑफ अट्रैक्शन के एक पावरफुल इवेंट को ज्वाइन करना चाहते हो तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं कि आप अपने मैनिफेस्टेशन के प्रोसेस को कैसे इन साइंटिफिक तरीकों से अपनी लाइफ में लेकर के आ सकते हो। उसमें जुड़ना हो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फ्री वर्कशॉप में आना हो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेरे साथ जुड़ो, आपकी जिंदगी को एक्चुअल में ट्रांसफॉर्म करूंगा, इस बात का दावा करता हूं। जैसे मैं अक्सर बोलता हूं कि हो सकता है बहुत से लोगों ने इस वीडियो को छोड़ दिया हो, लेकिन मैं आपको तब तक छोड़ने वाला नहीं हूं जब तक आपकी जिंदगी को मैं ट्रांसफॉर्म ना कर दूं, बदल ना दूं।